Hello guys and welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. हमारे पास है redmi 13c का फ़ोन और इस फ़ोन में मैं आपको बताने वाला हूँ, आप किसी भी ऐप की नोटिफिकेशन बंद या चालू करना चाहते हैं या आप जो है लॉक स्क्रीन की नोटिफिकेशन बंद या चालू करना चाहते हैं, लॉक स्क्रीन पर नोटिफिकेशन नहीं दिखानी चाहिए और या चाहते हैं आप ये नोटिफिकेशन पैनल भी कोई ओपन ना कर पाए जब फ़ोन लॉक रहे, तो सारी सेटिंग बताएंगे एक मिनट के अंदर। तो सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग में आ जाओ। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा नीचे आओ, यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर नाम से ऑप्शन आप देख रहे हो, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद सबसे पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं लॉक स्क्रीन का, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं शो नोटिफिकेशन एंड कंटेंट। अगर चाहते हैं जब आपका फ़ोन लॉक रहे तो आपके लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशन ना दिखाई दे, तो यहाँ पे don't show पर क्लिक कर देंगे। फर्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन दिखाई देगी। इसके बाद बैक आते हैं। अगर आप जो है यहाँ पे शो किए हैं, अगर चाहते हैं किसी ऐप की, किसी जैसे व्हाट्सअप डाउनलोड किए हैं तो व्हाट्सअप की ना दिखाई दे, तो यहाँ पे व्हाट्सअप जहाँ भी रहेगा उसकी बंद कर दीजिएगा, सबकी दिखाई देगी, व्हाट्सअप की नहीं दिखाई देगी। तो यहाँ पे जो भी करना आप कर सकते हैं। इसके बाद हम दोस्तों यहाँ पे बैक आ जाते हैं। यहाँ पे लॉक स्क्रीन का हो गया, ऐप नोटिफिकेशन है, किसी ऐप की नोटिफिकेशन बंद करना है, ये होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन दोनों के लिए बंद हो जाएगी ऐप की नोटिफिकेशन। इसके बाद बंद बैक आते हैं, नोटिफिकेशन शेड, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जब भी नोटिफिकेशन शेड वगैरह स्टाइल किसी स्टाइल में दिखना चाहिए तो यहाँ पे आप जो है एंड्रॉयड स्टाइल या M I U I style choose कर सकते हैं। इसके बाद item show on the lock screen, इस पर जब आप क्लिक करते हो नोटिफिकेशन शेड इसको बंद कर दोगे, जब फ़ोन लॉक रहेगा तो ये देख सकते हैं कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा नोटिफिकेशन शेड। ओके, तो इस तरीके से आप लोग सारी सेटिंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।